Welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। सो गाइस आज की इस वीडियो में यार हम लोग बात करने वाले हैं कि कार इंश्योरेंस जब भी आप कराते हैं तो उसके रिन्यूअल के ऊपर क्या आपको चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए। तो मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा, टिप्स बताऊंगा जिसके थ्रू जब भी आप अपनी कार का इंश्योरेंस रिन्यू करवा रहे हो तो उसके ऊपर आप अच्छे खासे यहाँ पे पैसे वगैरह बचा सकते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि कार हमारी एक लाइबिलिटी होती है ना कि असेट्स। जी हाँ, तो आप उसके ऊपर जितना भी खर्चा करिए उसके ऊपर अल्टीमेटली जो है वो आपका बढ़ने वाला नहीं है, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन लग लग के वो कम ही होने वाला है। तो चलिए गाइस, पहले हम लोग जान लेते हैं कि जब भी आप यहाँ पे अपनी कार का इंश्योरेंस करवाते हैं, चाहे रिन्यूअल करवा रहे हैं या फिर फ्रेश इंश्योरेंस ले रहे हैं, तो यहाँ पे इंश्योरेंस के प्रीमियम के अंदर कौन कौन से यहाँ पे कंपोनेंट होते हैं। तो देखिए, जब भी आप अपने कार का जो है इंश्योरेंस करवाते हैं तो मेनली उसके अंदर दो टाइप के कंपोनेंट होते हैं। एक होता है आपका थर्ड पार्टी डैमेज, एक होता है व्हीकल ऑन डैमेज। तो यहाँ पे जो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस होता है वो इंडिया के अंदर यहाँ पे कंपलसरी है, मतलब जैसे आप गाड़ी जो है शोरूम के बाहर निकाल रहे हैं तो यहाँ पे थर्ड पार्टी इंश्योरेंस लेना कंपलसरी है। फिर चाहे आप खुद का बेसिक डैमेज क्यों ना ले रहे हो, ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम लोग एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान को लेकर चल रहे हैं जिसके अंदर जो थर्ड पार्टी लायबिलिटी है, यानी आपने किसी को ठोका तो उस बंदे को जो भी जो भी नुकसान होगा वो भी यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी यहाँ पे जो है क्लेम करके देगी, और साथ में अगर आपकी गाड़ी को भी यहाँ पे कुछ भी नुकसान हुआ तो वो भी इंश्योरेंस कंपनी आपको क्लेम करके देगी। तो देखिए गाइस, यहाँ पे क्या होता है, जो थर्ड पार्टी का इंश्योरेंस होता है उसका जो प्रीमियम होता है ना, जो IRDA ने यहाँ पे सेट कर रखा है, आप कोई सी भी कंपनी से ले लो, ये हमेशा आपको फिक्स मिलेगा। जैसे आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हो, यहाँ पे थर्ड पार्टी लायबिलिटी जो प्रीमियम है वो तीन हजार चार सौ सोलह रुपए आ रहा है। अब गाइस यही चीज जैसे कि मैं पॉलिसी बाजार के ऊपर अगर मैं चेक करूंगा कोई सी भी इंश्योरेंस के अंदर, तो आप नीचे जाके देख सकते हो, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है एटीन थर्ड पार्टी प्लान्स। तो देखिए यहाँ पे आपकी गाड़ी का मॉडल जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं आप, सबका प्रीमियम आपको सेम दिखा रहा है। यानी कि जो थर्ड पार्टी बेसिकली जो आपकी लायबिलिटी है उसके अगेंस्ट में जो इंश्योरेंस कंपनी आपको प्रीमियम ऑफर करती है वो सबका आपको सेम मिलने, मिलने वाला है, क्योंकि IRDA ने यहाँ पे उसको बिल्कुल एक तरीके से सेट कर रखा है। तो आप देख सकते हैं तीन हज़ार चार सौ सोलह, तीन हज़ार चार सौ सोलह यही आपको मिलने वाला है। बस हो सकता है कभी कभार आपको एक दो रुपए का फर्क मिल जाए, लेकिन बाकी सभी केसेस में आपको ये चीजें यहाँ पे सेम मिलने वाली है। अब गाइस जो दूसरा हमारा कंपोनेंट होता है वो होता है कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस, जिसके अंदर शामिल होता है आपका व्हीकल का ऑन डैमेज। जी हाँ, तो ये प्रीमियम हमेशा यहाँ पे डेफर करता है और इसके अंदर काफी सारी चीजें इंक्लूडेड होती है। तो गाइस इसके अंदर जो पहला मेन कंपोनेंट आता है जिसके थ्रू आप अपना प्रीमियम बचा भी सकते हो, कई बार नुकसान के अंदर भी जा सकते हो और आप अपना प्रीमियम बढ़ा भी सकते हो। तो देखिए वो जो कंपोनेंट होता है जिसका नाम है IDV। अब देखिएगा इसमें IDV की सिंपली बात करो तो ये सिंपली आपकी कार की एक वैल्यू होती है जो कि होती है डेप्रिसिएशन के बाद की। जी हाँ, तो गाइस इसके लिए यहाँ पे मैं एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक सिंपली जो है लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। ये यहाँ पे जनरल इंश्योरेंस काउंसिल की एक लिंक है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, अपना सिंपली यहाँ पे आप स्टेट डालिए, अपना जो भी गाड़ी का आपका ईयर है मैन्युफैक्चरिंग का वो आप डाल सकते हैं, कब ली थी आपने। सेलेक्ट सिंपली यहाँ पे मंथ कीजिए कि हाँ मैंने नवंबर के अंदर छुड़वाई थी। मेकर कौन है, मारुति है। मॉडल्स की बात करो तो यहाँ पे विटारा ब्रेजा है। सेलेक्ट वेरिएंट की बात करो तो JDI plus है। तो जैसे आप यहाँ पे शो प्राइस के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आज की डेट में इसकी IDV four lakh ninety three thousand one seventy rupees है। तो गाइस जब भी आप यहाँ पे इंश्योरेंस कराते हैं तो आपको जो पहला हमेशा टैब दिखाई देगा वो दिखेगा वैल्यू ऑफ the car, जिसको हम लोग IDV बोलते हैं। अब गाइस ये वैल्यू ऑफ the car क्या होता है, हर इंश्योरेंस का आपकी कंपनी क्या करती है, आपको एक रेंज प्रोवाइड करती है। वैसे तो देखिए IDV जो है यहाँ पे डेप्रिसिएशन के बाद में इतनी बचती है, प्लस यहाँ पे परसेंटेज भी लिखे हुए, जैसे आप देख सकते हैं अगर आपकी कार छह महीने पुरानी हो चुकी है तो उस पर पाँच परसेंट यहाँ पे डेप्रिसिएशन कट जाएगा, अगर चार या पाँच साल पुरानी हो चुकी है तो ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट यहाँ पे डैप लग जाएगा। लेकिन गाइस यहाँ पे आपको एक रेंज प्रोवाइड करता है हर इंश्योरेंस कंपनी, उस रेंज के अंदर आप अपनी IDV यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो और उसी के ऊपर आपका जो प्रीमियम भी है वो यहाँ पे वेरी करता है। इसका मतलब है कल को अगर मेरी गाड़ी यहाँ पे चोरी हो जाती या फिर लॉस हो जाती है, मान लीजिए बाढ़ के अंदर बह गई या कोई चोर चुरा के ले गया, तो यहाँ पे जो इंश्योरेंस कंपनी मेरे को बेसिकली अपना जो पैसा मुझे देने वाली है उस कार के अगेंस्ट में वो केवल छह लाख सड़सठ हज़ार रुपये होगा, उससे ज़्यादा नहीं देगी। भले उस कार की जो है सेकेंडरी मार्केट के अंदर उसको मैं बेचने जाता, मैंने ज़्यादा चलाई नहीं है वैसे भी अपनी कार, तो उसकी आराम से आज की डेट के अंदर वैल्यू जो है आठ लाख रुपए के समथिंग है। लेकिन स्टिल जो है ये जो इंश्योरेंस कंपनी है, अगर मेरी कार यहाँ पे जो है खो जाती है, चोर चुरा के ले जाता है, तो मुझे केवल छह लाख सड़सठ हज़ार रुपये मिलेंगे। तो गाइस आपको हमेशा अपनी कार की वैल्यू बहुत ही यहाँ पे ध्यानपूर्वक जो है चूज आउट करनी चाहिए। आपको देखना चाहिए कि मैंने कितनी कार अपनी चला रखी है और यहाँ पे अगर मेरी कार गुम जाती है तो उसकी एक रिप्लेसमेंट कॉस्ट कितनी यहाँ पे आ सकती है। साथ में गाइस यहाँ पे ऐसा भी पॉसिबल नहीं है कि आप अपनी कार की वैल्यू, मान लीजिए आपकी कार जो है बारह लाख रुपए की जो है एक्स शोरूम वैल्यू थी, उसको पांच साल हो चुके हो, अब आप चाहते हो कि यार उसको मैं आठ लाख या दस लाख कर दूं, ऐसा भी पॉसिबल नहीं होता है। यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी जो आपको एक रेंज यहाँ पे सेट करके देती है। फॉर एन एग्जाम्पल आप देख सकते हैं अगर इसको मैं पॉलिसी बाजार के ऊपर भी लेके जाता हूँ तो ये मुझे मैक्सिमम वैल्यू यहाँ पे ऑफर जो कर रहा है वो छह लाख उनतीस हजार चार सौ रुपए की कर रहा है। तो गाइस यहाँ पे हर इंश्योरेंस जो कंपनी है आपको अलग अलग वैल्यू देगी और ये जो वैल्यू होगा उसी के ऊपर आपका जो प्रीमियम अमाउंट है वो भी यहाँ पे डिफर करने लग जाता है। सो गाइस इसके लिए तो यार मैं सिंपल सी टिप्स ये देना चाहूंगा, अगर आप मान लीजिए आपकी कार की अगर सेकेंडरी मार्केट के अंदर वैल्यू ठीक ठाक है तो हमेशा आपको जो मैक्सिमम IDV वैल्यू आपको जो मिल रही होती है वही आपको सेट आउट करनी चाहिए। लेकिन मान लीजिए कार को आपने ऐसा चलाया है, ऐसा दौड़ाया है कि उसकी वैल्यू बिल्कुल ही खत्म हो चुकी है, सेकेंडरी मार्केट के अंदर उसके कोई भी पैसे देने को तैयार नहीं है और इंश्योरेंस कंपनी आपको जो दे रही है वो अच्छा खासा पैसा आपको मिल रहा है, तो उस केस में आप अपनी IDV को यहाँ पे थोड़ा बहुत कम भी कर सकते हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन गाइस जो चीज होती है that is the NCB discount. अब ये एनसीबी डिस्काउंट क्या होता है, तो गाइस यहाँ पे आप अपनी कार का जब इंश्योरेंस कराते हैं तो रिन्यू के टाइम पे क्या होता है, अगर आपने उस साल यहाँ पे क्लेम नहीं किया है तो यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी आपको एक जो है डिस्काउंट ऑफर करती है और ये हर इंश्योरेंस कंपनी आपको डिस्काउंट ऑफर करती है। तो गाइस यहाँ पे ये स्लैब बनी हुई है कि मान लीजिए अगर फर्स्ट ईयर आपका क्लेम फ्री होगा तो ट्वेंटी परसेंट का मिलेगा, सेकंड ईयर आपका क्लेम फ्री होगा तो ट्वेंटी फाइव मिलेगा, थर्ड ईयर होगा तो थर्टी फाइव मिलेगा, उसके बाद में मैक्सिमम ये फिफ्टी परसेंट तक यहाँ पे आप जा सकते।
जा सकता है। तो जैसे आप मेरी स्क्रीन के सामने देखेंगे तो मेरा जो प्रीमियम ब्रेकअप है तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। वैसे तो दस हज़ार रुपये का बेसिक प्रीमियम, लेकिन उसके अंदर मुझे 45% का यहाँ पे एनसीबी का डिस्काउंट मिल रहा है, क्योंकि मैंने पिछले तीन से चार सालों से मैंने यहाँ पे कोई भी अपना क्लेम नहीं डाला है। साथ में गाइस ये चीज इसलिए भी मैटर कर जाती है, कई बार क्या होता है कि लोग ना छोटी छोटी चीजों के ऊपर क्लेम डालने शुरू कर देते हैं। अगर आपकी गाड़ी के अंदर पांच हज़ार रुपये के ऊपर का कोई भी खर्चा नहीं है, मान लीजिए आपकी गाड़ी का कोई शीशा वगैरह टूट गया, उसकी रिप्लेसमेंट जो कॉस्ट है सिर्फ चार हज़ार रुपये, तो कई लोग क्या करते हैं इंश्योरेंस के अंदर क्लेम कर लेते हैं। तो ये गलती आप मत करना, क्योंकि अगर आप इंश्योरेंस में क्लेम करेंगे तो आपका जो एनसीबी का डिस्काउंट है वो तो जाएगा ही जाएगा, साथ में एक आपका ना फाइल चार्जेस लगता है जो किसी को बेसिकली पता ही नहीं है। तो गाइस ये फाइल चार्जेस होता है ना वो हजार रुपए से लेकर दो हजार रुपए तक का होता है, और यहाँ पे ये सारी कंपनी चार्ज करती है depend on your CC of the engine. अगर पंद्रह सौ के नीचे का अगर आपका इंजन है कार का तो वो हजार रुपये चार्ज करती है, पंद्रह सौ के ऊपर का है तो दो हजार रुपये चार्ज करती है। और ये आईआरडीए का सेट है, फिक्स है कि भाई इतना तो मैंडेटरी आपका जो है डिडक्ट होगा ही होगा। मतलब जब भी आप इंश्योरेंस क्लेम करने जाओगे हजार रुपये का फाइल चार्जेस के नाम पे कह सकते हो आप, या फिर दो हजार रुपये आपका वो लगेगा लगेगा, उसके अलावा आपके पास में उसके अलावा कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। तो कभी भी अगर आपका खर्चा बिल्कुल ही कम है तो कभी भी आपको क्लेम के अंदर गाड़ी को नहीं डालना चाहिए। जब बड़ा खर्चा हो तभी यहाँ पे डालिएगा गाड़ी को क्लेम के अंदर। तीसरा गाइस जो यहाँ पे पॉइंट है वो मैं आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करना चाहूंगा एड ऑन्स। जी हाँ, अब एड ऑन्स में कई सारी चीजें होती है, जैसे जीरो डैप पॉलिसी होती है, एक इनवॉइस टू वैल्यू होता है, जैसे मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा। जैसे आप देख सकते हैं जीरो डैप का यहाँ पे सिंपली मतलब क्या होता है कि मान लीजिए आपकी गाड़ी का शीशा टूट गया, तो गाइस जो यहाँ पे ग्लासेस वगैरह होते हैं उसके ऊपर फिफ्टी परसेंट का डेप्रिसिएशन लगता है। तो अगर आप जीरो डैप को यहाँ पे अडॉप्ट नहीं करते, मान लीजिए दस हज़ार रुपये शीशे की कॉस्ट, तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे आपका गाड़ी के अंदर शीशा इंस्टॉल होगा तो अगर आपने जीरो डैप नहीं ले रखा तो पाँच हज़ार रुपये आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा और सिर्फ पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी प्रोवाइड करेगी। लेकिन अगर आपने यहाँ पे जीरो डैप ले रखा है तो जीरो डैप के अंदर क्या होता है, आपका हंड्रेड परसेंट कवर होता है, यानी कि जो डेप्रिसिएशन भी है वो भी यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी ही स्पॉन्सर करेगी। लेकिन इसके अंदर एक और दिक्कत है, जैसे गाइस आप जीरो डैप यहाँ पे एड ऑन करेंगे तो आपका जो प्रीमियम होगा ना भाई कार इंश्योरेंस का, वो ऑलमोस्ट कह सकते हैं आपका यहाँ पे डबल हो जाने वाला है। गाइस आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पे मैंने एड ऑन के अंदर यहाँ पे ऐड किया तो आप देख सकते हैं अगर यहाँ पे बाईस हजार रुपए का ये प्लान है तो उसके अंदर नौ से दस हजार रुपए का केवल जीरो डैप यहाँ पे कवर है। जी हाँ, तो आप देख सकते हैं साठ से आठ हजार रुपए का अगर आप अपना प्रीमियम को इंक्रीज करवाना चाहते हैं तो जीरो डैप जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो ये यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। तो गाइस बात करते हैं कि जीरो डैप या किसको सेलेक्ट नहीं करना चाहिए। तो गाइस अगर आपको लगता है कि आप आराम से यहाँ पे गाड़ी चला रहे हैं, पिछले चार सालों से आपने कोई भी यहाँ पे क्लेम वगैरह नहीं डाला है, प्लस गाइस अगर आपको लगता है कि हाँ गाड़ी इतनी ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, अगर कुछ भी हुआ तो चलो ठीक है मैं अपनी जेब से भी यहाँ पे थोड़े बहुत पैसे यहाँ पे भर दूंगा, तो उस केस में आप जीरो डैप यहाँ पे इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने जस्ट अभी अपनी गाड़ी छुड़वाई है, आपको जस्ट एक साल हुआ है, दो साल हुआ है, एकदम चमचमाती हुई गाड़ी है आपकी, तो डेफिनेटली गाइस आपको यहाँ पे जीरो डैप जो है यहाँ पे कंसीडर डेफिनेटली यहाँ पे कंसीडर करना चाहिए। इसके अलावा गाइस बहुत सारे यहाँ पे एडॉन्स होते हैं, लेकिन मुझे लगता है वो सारे के सारे ना फालतू के एडॉन्स है। जैसे twenty four into by seven road side protection, आपको पता भी नहीं लगेगा आपके पॉलिसी के अंदर ये ऐड हो रखा होगा, तो इसको कभी भी ऐड नहीं करना। इसका मतलब है थोड़े से पैसे दो, मान लो दो सौ रुपये तीन सौ रुपये आपने एक्स्ट्रा दिए, इस प्रीमियम के अंदर, तो उससे क्या होगा, कहीं पे भी गाड़ी आपकी खराब हो गई, आप वहाँ पे कॉल करो इंश्योरेंस कंपनी को, वो बेसिकली जो आपको रोड साइड असिस्टेंट प्रोवाइड कर देंगे। इंजन प्रोटेक्शन कवर, इंजन खराब हो गया तो उसके ऊपर आप एक कवर ले लो, जो कि नॉर्मली इंश्योरेंस के अंदर कवर नहीं होता है। एनसीबी प्रोटेक्टर, इसका मतलब क्या है, आपने जो है क्लेम डाला उसके बावजूद भी आपको हर साल एनसीबी वगैरह मिलता रहेगा। उसके बाद में की एंड लॉक रिप्लेसमेंट हो गया, कंज्यूमेबल्स हो गया, डेली के अलाउंसेस हो गया। इसके अलावा इस यहाँ पे एक और एड ऑन होता है जो कि अच्छा एड ऑन है, लेकिन सिर्फ नई गाड़ियों के लिए यहाँ पे आप ले सकते हैं, जो कि है इनवॉइस की प्राइस। इसका मतलब है आपकी गाड़ी के ऊपर जितना भी डैप लगता है उससे कोई भी यहाँ पे मैटर नहीं करता, आपकी IDV वैल्यू भी मैटर नहीं करेगी इस केस में। अगर आप इस एड ऑन को यहाँ पे कवर कर लेते हो तो इंश्योरेंस से जो आपने आपकी एक्स शोरूम जो वैल्यू है गाड़ी की, वही यहाँ पे आपको जो इंश्योरेंस कंपनी क्लेम करके देती है अगर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है तो। इसके अलावा गाइस यहाँ पे कुछ ना एडिशनल कवर्स होते हैं जो कि कंपलसरी होते हैं। उसके अंदर एक एडिशनल कवर होता है that is the personal accident cover up to 15 lakh rupees. So guys यहाँ पे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है कि ये कंपलसरी है 15 लाख रुपए का। तो इसको अगर आप ऑफ करना चाहते हैं तो इसका मतलब है अगर आपके पास में मान लीजिए आपने कोई हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है, टर्म प्लान ले रखा है, उसके अंदर आपका जो एक्सीडेंटल पर्सनल एक्सीडेंटल जो कवर है वो ऑलरेडी एडेड है, तो उस केस में आप इसको ऑफ कर सकते हैं, लेकिन ये कंपलसरी होता है, उसके ज़्यादा पैसे भी नहीं लगते। तो आपको मेक श्योर करना चाहिए कि ये चीज़ अगर आपके पास में ऑलरेडी है तभी इसको आप ऑफ कीजिएगा, वरना आप इसको हमेशा यहाँ पे ऑन रखिएगा। साथ में गाइस मैं पर्सनल एक्सीडेंट कवर की बात करूँ तो ये बेसिकली क्या करता है, अगर मान लीजिए आपका एक्सीडेंट होता है तो उस केस में मान लीजिए जो भी मेडिकल के हॉस्पिटल के बिल्स वगैरह होंगे वो आपके कवर होंगे। प्लस मान लीजिए अगर आपकी डेथ वगैरह हो जाती है तो उस केस में भी यहाँ पे जो है हंड्रेड परसेंट जो कंपनसेशन है पंद्रह लाख रुपए का वो आपकी फैमिली को मिलता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे एक और एड ऑन होता है that is the voluntary discount. इसका मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे पच्चीस सौ रुपए चूज कर लिया, मैं एग्जाम्पल के साथ में समझाता हूँ। मान लो आपका जो प्रीमियम है वो पांच हजार पांच सौ रुपए का आ रहा है। अब गाइस आपने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे आपने पांच हजार रुपए का एक डिडक्टेबल अमाउंट चूज कर लिया और इससे आपका जो इंश्योरेंस का प्रीमियम था वो पांच हजार पांच सौ से लेकर पांच हजार एक सौ हो गया, मतलब चार सौ रुपए का डिस्काउंट मिल गया और उसके अगेंस्ट में आपने वॉलंटरी जो डिडक्टेबल है वो पांच हजार रुपए चूज किया है। अब जब भी आप यहाँ पे क्लेम करने जाओगे तो मान लो बिल बन गया दस हजार रुपए का, तो यहाँ पे क्या होगा, आपने कितना चूज किया था वॉलंटरी डिडक्टेबल, वो किया था पांच हजार रुपए, तो पांच हजार रुपए आपको खुद की जेब से देना है, चाहे बिल कितना भी बन रहा हो पांच हजार रुपए आपको देने ही पड़ेंगे और बाकी का जो अमाउंट है वो यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी डालेगी। तो ये अगर आप चूज करते हैं तो आपको प्रीमियम के अंदर भी यहाँ पे एडिशनल डिस्काउंट मिलता है, लेकिन अगर आपकी गाड़ी एकदम न्यू है तो इसको आप चूज मत कीजिएगा, बहुत ही ज्यादा पुरानी हो चुकी है तो उस केस के अंदर प्रीमियम बचाने के लिए इसको आप यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं। इसके अलावा गाइस आपको अगला पॉइंट ये ध्यान में रखना है कैशलेस गैराज। इसका मतलब सिंपली क्या है, अगर आप मान लीजिए अपना मन बना रहे हैं कि मेरा जो पहले इंश्योरेंस चल रहा था जिस कंपनी के साथ में मैं स्विच करना चाहता हूं, तो उस केस में आपको ये भी कंसीडर करना चाहिए कि जिस भी कंपनी के साथ में आप स्विच कर रहे हैं उसके टोटल कैशलेस गैराज कितने हैं और आपके नियर बाई मान लीजिए आपका एक फेवरेट गैराज होगा जहां पे आप अपनी गाड़ी हमेशा देते हैं, तो क्या वो गैराज इसके अंदर कवर है कि नहीं है। क्योंकि कैशलेस गैराज का मतलब क्या होता है, जब भी आप यहाँ पे गाड़ी के अंदर क्लेम डालते हैं तो आपको अपनी जेब से पैसा नहीं भरना है, यहाँ पे कैशलेस के अंदर क्या होगा, जो गैराज होगा उसका टाई अप होता है इंश्योरेंस कंपनी के साथ में, और जितना भी आपका क्लेम अमाउंट होगा इंश्योरेंस कंपनी जो है डायरेक्टली पे करेगी गैराज को, आपको उसके अंदर पड़ने की जरूरत नहीं है। जबकि यहाँ पे रिम्बर्समेंट में क्या होता है, पहले खुद की जेब से सारा खर्चा करो, फिर आप इंश्योरेंस कंपनी के अंदर जाकर क्लेम करो। गाइस आपको क्लेम सेटलमेंट रेशियो भी यहाँ पे देखना चाहिए जब भी आप किसी भी कंपनी को स्विच करते हैं। वैसे तो मोस्टली इंडिया के अंदर सारी आप कंपनी देख लो, सबको ऑलमोस्ट आपको 95% से ऊपर ही यहाँ पे जो है क्लेम सेटलमेंट रेशियो मिलने वाला है, लेकिन फिर भी आपको इन चीज़ों को भी थोड़ा सा कंसिडर कर लेना चाहिए। उसको आप जो भी कंपनी को कंसिडर कर रहे हैं एटलीस्ट उसके आपको ब्रांड वैल्यू भी देखनी चाहिए कि लोग उसके बारे में क्या कह रहे हैं। आप रिव्यूज उसके चेकआउट कर सकते हैं, उनकी प्ले स्टोर के ऊपर ऐप्स होती है हर इंश्योरेंस कंपनी की, उसके ऊपर जाकर देखिए कि लोग उसके बारे में क्या बोल रहे हैं। इसके अलावा गाइस यहाँ पे आपको एक और पॉइंट ध्यान में रखना चाहिए, अगर आप कंपनी स्विच करने की सोच रहे हैं या ऑलरेडी आपकी एग्जिस्टिंग जो इंश्योरेंस कंपनी है, क्या वो आपको वीडियो क्लेम के थ्रू यहाँ पे जो है प्रोसेस करने का ऑप्शन देती है कि नहीं देती है। कई बार क्या होता है, मान लीजिए आपकी गाड़ी रास्ते के अंदर ठुक चुकी होती है, अब जो गैराज है वो मान लीजिए 200 किलोमीटर दूर है, जहां पे गाड़ी आपकी ठुकी है वहां से 200 किलोमीटर दूर है, और ये मेरे साथ एक्सपीरियंस हो चुका है। तो गाड़ी आप जब तक वहां लेके जाओगे तो वो लोग कई बार क्या होता है, जो रिव्यूअर होता है बेसिकली इंश्योरेंस कंपनी का, ये वो ये बोल देता है कि आपकी गाड़ी ठुकने के बाद में आपने इसको और ठोक दिया है या और कुछ इसके अंदर कर दिया, मॉडिफाई कर दिया है। तो आप क्या कर सकते हैं, अगर आपकी कंपनी ये चीज़ें प्रोवाइड करती है तो आप उस टाइम पे वीडियो बना सकते हैं और इंस्टेंटली उस गाड़ी का वीडियो जो है आप उनकी ऐप के ऊपर अपलोड करके अपना क्लेम सिंपली यहाँ पे दर्ज करवा सकते हैं। मतलब आपको गैराज तक जाने की जरूरत ही नहीं रहेगी, पहले ही आपका क्लेम यहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएगा। उसके बाद में आप इजीली गैराज के अंदर लेके जा लेके जा सकते हैं और जो इंश्योरेंस कंपनी है वो उस केस में आपका कभी भी जो क्लेम रिजेक्शन है उसके चांसेस यहाँ पे काफी कम हो जाते हैं। गाइस ये मैंने आप लोगों को कुछ टिप्स बताया, जब भी आप अपनी गाड़ी का इंश्योरेंस यहाँ पे रिन्यू करते हैं तो इन टिप्स का आपको यहाँ पे जरूर ध्यान में रखना चाहिए। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप लोगों की कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.